ओके हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब? मैं वीसी और आप देख रहे हैं born to invest YouTube channel. इस वीडियो में हम जो हमारा Rossari IPO है उसकी ग्रे मार्केट में क्या प्राइस चल रही है उसके बारे में बात करने वाले और बाद में हम बात करेंगे कौन सी प्राइस पे ये ओपन होगा। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे वीडियो हर रोज हर दिन लेते आते और जो बाजू में घंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजिए, जिसको आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो पहले हम थोड़ा बहुत इसके बारे में जान लेते। ऑलरेडी मैंने डिटेल वीडियो बना के रखा, तो अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखा तो वो वीडियो देख के आइए, सो आपको पता चले कि ये कंपनी क्या कर रही है, कैसा इसके फाइनेंशियल रिजल्ट है, वो सब कुछ। तो अभी हम देख लेते हैं कि कौन से इन्वेस्टर को कितना पोर्शन मिला है, समझ गए। तो पहले देखते हैं कि क्यूआईबी, तो क्यूआईबी को 50% उसका क्या है कि वो पोर्शन दिया गया है कि मतलब 50% ये पूरा आईपीओ में 50% क्यूआईबी को मिलेगा, मतलब कि नॉट मोर देन 50%, मतलब वो नियर अबाउट 50% हुआ। उसके बाद आता है रिटेल, जिसमें हम सब आते हैं, तो उसके लिए है not less than 35% of the offer, मतलब हम मान सकते हैं कि नियर अबाउट 35% हमें ये ऑफर मिलेगा, मतलब जो पूरा आईपीओ इसका 35% हमें मिलेगा, समझ गए। इन सिंपल क्यूआईबी को 50% मिलेगा, एनआईआई को 15% मिलेगा और हमें 35% मिलेगा। ऐसा हम एक मान के चलते हैं कि इतना परसेंट हमें ये आईपीओ में मिलेगा। अभी हम देख लेते हैं कि ये जो आईपीओ उसकी क्या टोटल बिड डिटेल्स रही है, समझ गए। तो जो हमारे क्यूआईबी है उसने 85 टाइम सब्सक्राइब किया है। आपको लगता होगा कि एनआईआई से कम है, लेकिन अगर आप जब इन्वेस्टर पोर्शन देखते हो तो इसमें आप देखोगे तो 50% आपको क्यूआईबी का पोर्शन है, समझ गए। सो इसीलिए आपको कम लगेगा, लेकिन मेरे हिसाब से एक अच्छी खासी आपको इधर सब्सक्राइब होता हुआ क्यूआईबी की ओर से दिख रहा है। तो क्यूआईबी ने एक अच्छा सब्सक्राइब किया हुआ है। बाद में हम देखते हैं एनआईआई, तो एनआईआई ने 239 टाइम सब्सक्राइब किया है, लेकिन आप जब इसका इन्वेस्टर पोर्शन देखोगे तो वहां आपको 15% ही इसका पोर्शन दिखता हुआ दिखेगा, सो वो ज़्यादा है। और बाद में आते हैं रिटेल, तो जो रिटेल में होते हैं हम सब लोग, तो उसने seven time near about seven point double two time इसने सब्सक्राइब किया है। तो जो रिटेल इन्वेस्टर होता है वो क्या करता है, एक एक लोट ही अप्लाई करता है, समझ गए। तो उसके लिए क्या है कि अगर आप एवरेज निकालो अच्छे आईपीओ की एवरेज, तो नियर अबाउट 10 टाइम आता है। तो ये अच्छी खासी रिटेल के ओर से भी है। तो अगर हम टोटल आईपीओ सब्सक्रिप्शन बीड देखें तो इसमें 79.37 टाइम ये आईपीओ सब्सक्राइब हुआ है। तो मतलब मैं अपनी ओर से ये अच्छा सब्सक्रिप्शन मानता हूँ किसी भी आईपीओ के लिए। तो ये आईपीओ सब्सक्रिप्शन अच्छा हो गया। तो सिंपल सी बात है, इसमें आपको opening gain देखने को मिलने वाला है। तो उसके लिए हम देखते हैं ग्रे मार्केट प्राइस। एक ग्रे मार्केट प्राइस से हम आइडिया लगाते हैं कि ये जो आईपीओ है वो कितना opening gain दे सकता है। तो इसीलिए हम इसका ग्रे मार्केट प्राइस देख लेते हैं। तो अभी हम देख लेते हैं कि ये आईपीओ की GMP मतलब ग्रे मार्केट प्राइस क्या कह रही है। तो अगर हम टेन तारीख को टेन जुलाई को देखें तो इसका था 110 से लेके 120 ग्रे मार्केट में ये प्राइस चल रहा था, मतलब इतना प्राइस अपर जा सकता है। बाद में ट्वेल्थ ट्वेल्थ को तो हंड्रेड वन वन फाइव मतलब 115 थोड़ा डाउन हो चुका था। बाद में 13 तारीख को देखते तो फिर से इंक्रीज हुआ, 120 से लेके 130 तक इसकी ग्रे मार्केट प्राइस चल रही थी। बाद में 14 जुलाई को तो 14 जुलाई को 110 से लेके 130 चल रही थी। बाद में हम क्या है कि आज की बात करें 15 जुलाई आईपीओ सब्सक्राइब हुआ उस टाइम, तो आज के दिन इसमें आपको 110 से लेके 130 रुपये की आपकी इसमें GMP देखने को मिल रही थी, मतलब जो प्राइस है उसके ऊपर इतना आपको मिल सकता है पर शेयर। तो अभी हम बात कर लेते कि ये जो हमारा Rossari biotech IPO है वो कौन से प्राइस पे आपको ओपन होता हुआ दिखेगा। ये मेरी ओर से है, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं कि यही प्राइस पे ओपन होता हुआ दिखे। तो मेरी ओर से ये आईपीओ आपको 550 के आजू बाजू ओपन होता हुआ दिखेगा, मतलब 550 रुपीस। सिंपल सी बात है, इतनी आपकी ग्रे मार्केट प्राइस चल रही है 110 से लेके 130, बाद में अच्छा सब्सक्रिप्शन भी हो चुका है, तो मेरी ओर से इसके आजू बाजू आपका ये आईपीओ लिस्टिंग होना चाहिए। तो दोस्तों ये था हमारा छोटा सा वीडियो जो हमारा Rossari IPO है उसकी GMP के ऊपर और कौन सी प्राइस पे ओपन हो सकता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो तो प्लीज यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। आप लाइक कमेंट करोगे तभी तो हमें मोटिवेशन मिलेगा और ऐसे वीडियो आगे लेके आएंगे। सो प्लीज यार लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब कर देना। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा गुड बाय, जय हिंद।